सिद्ध योग में आपका स्वागत है। हम आप सबके लिए ऑनलाइन योग कक्षाएँ आयोजित कर रहे हैं, जो अंग्रेजी और हिंदी दोनों भाषाओं में उपलब्ध हैं। हम प्रत्येक दिन सुबह पाँच बजे से रात दस बजे तक बारह अंग्रेजी और चार हिंदी की कक्षाओं के साथ आपके लिए उपस्थित हैं, ताकि आपको प्रत्येक दिन सही समय पर योग का अभ्यास करने में सुविधा हो। ये दो सप्ताह एक ऐसा समय है जिसमें आप शामिल होकर अपने जीवन में एक सकारात्मक परिवर्तन का अनुभव कर सकते हैं, वह भी बिल्कुल मुफ्त में।
दोस्तों, क्या आपकी लोअर बॉडी में स्टिफनेस है? आपकी हैमस्ट्रिंग मसल्स बहुत ज़्यादा टाइट हैं, आपकी ग्लूट मसल्स बहुत ज़्यादा टाइट है, आपकी पेल्विक बोन के जो जॉइंट हैं वो भी बहुत ज़्यादा स्टिफ हैं, आपको कमर में दर्द रहता है, आपको शरीर में बहुत ज़्यादा थकान रहती है, आपको मेंटल स्ट्रेस है, तो आज का ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद होने वाला है। मैं अतुल मिश्रा siddhi yoga से आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग अभ्यास करने वाले हैं आनंद बालासन का, जिसको कि इंग्लिश में हम हैप्पी बेबी पोज कहते हैं। तो पहले हम इस आसन की कॉन्ट्राइंडिकेशन समझ लेते हैं। तो अगर आपकी हैमस्ट्रिंग मसल्स में कोई भी स्ट्रेच है, पहले से इंजरी है, या फिर आपके हिप में पहले से कोई इंजरी है, तो आपको इस आसन का अभ्यास नहीं करना है। अदर किसी समस्या में आप अपने डॉक्टर के परामर्श के बाद इस आसन का अभ्यास कर सकते हैं। तो चलिए, सबसे पहले हमें अपने पीठ के बल अपनी मैट पर लेट जाना है। तो आप इस तरीके से अपने मैट पर लेट जाएंगे। तो ये जो आसन है ये लेट कर करने वाले आसनों की कैटेगरी में आता है। तो आपको इस आसन का अभ्यास अपनी मैट पर लेट कर करना है। दोनों पैरों को मिला के रखेंगे, दोनों हाथों को अपनी बॉडी के साइड से रखेंगे। तो पहले हम सुपाइन पोजीशन में आ जाएंगे। पेट के बल पर लेट कर करने वाले हर आसन को हम सुपाइन पोजीशन से स्टार्ट करते हैं। तो सुपाइन पोजीशन में आने के बाद हमें अपने दोनों पैरों को एक एक करके इस तरीके से बेंड कर लेना है। उसके बाद हम इस आसन की प्रिपरेटरी प्रैक्टिस देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, अपने हाथों को बॉडी के साइड से रख के अपने राइट लेग को इस तरीके से ऊपर उठाना है और अपने नी को धीरे धीरे और थाई को अपनी चेस्ट की तरफ पुश करेंगे। उसके बाद धीरे से अपने नी को हल्का सा बाहर की तरफ कर देंगे। उसके बाद आपको क्या करना है कि अपने राइट हैंड को ऊपर की तरफ उठाना है और अपने जो घुटना है, नी है, उसके साइड से लेके आएंगे और अपने राइट हैंड से अपने राइट फीट को इस तरीके से पकड़ लेना है। अगर आपको पकड़ने में परेशानी हो रही है तो आप अपनी गर्दन को उठाकर भी पकड़ सकते हैं, पर ध्यान रहे अगर आपको लो ब्लड प्रेशर की समस्या है तो आपको अपनी गर्दन को ऊपर नहीं उठाना है। आप गर्दन को उठाने के बजाय आप अपने हिप को थोड़ा सा उठा के इस तरीके से भी पकड़ सकते हैं। तो इस तरीके से पकड़ने के बाद फिर हमें धीरे धीरे अपने नी को नीचे मैट की तरफ प्रेस करना है और एल्बो को हल्का हल्का बेंड करेंगे इस तरीके से। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमें स्ट्रेच फील होगा, आपकी हैमस्ट्रिंग मसल्स में और आपके हिप मसल्स में स्ट्रेच फील होगा। तो ये आसन जो है हम इसकी आपको प्रिपरेटरी प्रैक्टिस दिखा रहे हैं। हमें इस तरीके से पहले एक लेग से करना है, तो उसके बाद हम इसी तरीके से दूसरे लेग से भी इस आसन का अभ्यास करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि आपकी हैमस्ट्रिंग मसल्स में काफी अच्छा स्ट्रेच आता है, आपकी हिप जॉइंट की फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ती है, आपकी ग्लूट मसल जो है उसकी भी फ्लेक्सिबिलिटी इस आसन के अभ्यास से बढ़ने वाली है। साथ ही साथ अगर आपको कमर के दर्द की शिकायत है तो इस आसन के अभ्यास से आपका कमर का दर्द भी दूर हो जाएगा। तो इस तरीके से हमने अपने दाएं पैर से किया, दाएं पैर को वापस कर देंगे। इसी तरीके से हमें बाएं पैर से करना है पहले। तो धीरे धीरे अपने बाएं पैर को ऊपर उठाएंगे, अपने घुटने और अपनी थाई को अपनी चेस्ट की तरफ लेके आएंगे। फिर अपने लेफ्ट हैंड को अंदर की तरफ, अपने घुटने के अंदर, आपको बाहर से नहीं पकड़ना है, ध्यान रखना है, अंदर की तरफ से लेके आएंगे और हल्का सा हिप्स को ऊपर उठाते हुए अपने फीट को अपने हाथ से पकड़ लेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है कि धीरे धीरे अपने नी को बाहर की तरफ ओपन करेंगे इस तरीके से। ध्यान रहे आपको ऐसे प्रेस नहीं करना है अपने फीट को, आपको इस तरीके से प्रेस करना है। ध्यान रहे आपका जो एंकल जॉइंट है और जो आपका नी, ये दोनों एक लाइन में रहेंगे, तो यहाँ भी नहीं करना है और इस तरीके से भी नहीं करना है, आपको यहाँ पोजीशन रखनी है। अगर आपको घुटनों के दर्द की शिकायत है तो आपको अपने घुटने को बहुत ज़्यादा बेंड नहीं करना है, ये बात आपको ध्यान रखनी है। तो इस तरीके से हम दूसरे पैर से इस आसन का अभ्यास कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी आप देख सकते हैं कि खिंचाव आपको बहुत अच्छा मिलेगा आपकी हैमस्ट्रिंग मसल्स में, ग्लूट्स में और हिप जॉइंट में। साथ ही साथ आपकी जो कमर के दर्द की शिकायत है वो भी इस आसन के लगातार अभ्यास से दूर हो जाएगी। अब वापस आने के लिए धीरे से अपने पैर को छोड़ेंगे, अपने पैर को वापस मैट पर लेके आ जाएंगे। अब हम इस आसन का अभ्यास पूरे तरीके से दोनों पैरों से करेंगे। तो दोनों पैरों से करने के लिए हमें क्या करना है, हमें दोनों पैरों को ऊपर की तरफ उठाएंगे, दोनों घुटनों को हल्का सा बाहर की तरफ पुश करेंगे। फिर अपने जो हिप्स हैं उनको थोड़ा सा और ऊपर की तरफ उठाते हुए अपने दोनों पैरों को इस तरीके, ध्यान रखना है अपने हाथों को यहाँ से नहीं लेके आना है, आपको इस तरीके से पकड़ना है, ऐसे भी आपको पकड़ना नहीं है, आपको इस तरीके से अपने दोनों पैरों को अपने हाथों से पकड़ लेना है। उसके बाद अपने पैरों को हल्का सा खोलेंगे इस तरीके से, तो जो आपके दोनों नीज हैं और दोनों एंकल जॉइंट्स हैं वो एक दूसरे के पैरेलल होंगे और आपके दोनों नी और एंकल जॉइंट एक ही लाइन में होंगे इस तरीके से। तो फिर उसके बाद आपको क्या करना है, आपको धीरे धीरे अपनी नी को नीचे की तरफ प्रेस करना है, यानी कि अपने घुटनों को अपनी मैट की तरफ दबाना है, अपनी एल्बोज को ज्यादा से ज्यादा बेंड करना है, गर्दन जो है आपकी वो नीचे रिलैक्स रहेगी। तो अगर आपको बहुत ज़्यादा बॉडी में थकान रहती है, बॉडी में बहुत ज़्यादा नेगेटिविटी है, आपको जो है समस्या आ रही है, आपको तनाव बहुत ज़्यादा रहता है, आपको बहुत जल्दी गुस्सा आ जाता है, आप जो है इमोशनली इम्बैलेंस हो जाते हैं बहुत जल्दी, तो इस आसन के अभ्यास से आप अपनी इन सभी समस्याओं से बहुत ही आसानी से छुटकारा पा सकते हैं। बस आपको इस आसन का अभ्यास करना है। अब आपको इस आसन के अभ्यास में अगर आपको कमर को अपनी थोड़ा और रिलैक्स करना है तो आप इस तरीके से राइट नी को टच करेंगे, टर्न करते हुए लेफ्ट नी को टच करेंगे, तो इस तरीके से रोल करके भी आप इस आसन को मेंटेन कर सकते हैं। अगर आप लोगों ने कभी ध्यान दिया हो तो जो छोटा बच्चा होता है वो भी इसी तरीके से जब वो बहुत ज़्यादा खुश होता है तो वो अपने दोनों हाथों से अपने दोनों पैरों को पकड़ के इसी तरीके से अभ्यास करता है। इसीलिए इस आसन को हम हैप्पी बेबी पोज या फिर आनंद बालासन कहते हैं। तो अगर आपको भी कभी भी आनंद लेना है तो आप इसी तरीके से इस आसन का अभ्यास कर, कर सकते हैं। और मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि आपको इस आसन के अभ्यास के बाद बहुत ही ज़्यादा आनंद मिलने वाला है। आप बहुत सारी बीमारियों से, बहुत सारी शरीर की परेशानियों से मुक्त हो जाएंगे इस आसन के लगातार अभ्यास से। तो वापस आने के लिए आपको धीरे से अपने हाथों को वापस लेके आना है, अपने दोनों पैरों को मैट पर इस तरीके से आप रख देंगे। तो ये हमने इस आसन का अभ्यास, जब आप आसन का अभ्यास करके अपने पैरों को धीरे से वापस मैट पे लेके जाएंगे तो आप लोगों को फील होगा कि हाँ, आपकी हैमस्ट्रिंग मसल्स में और हिप मसल्स में काफी अच्छा खिंचाव आया है। तो ये आपकी हैमस्ट्रिंग मसल्स और हिप मसल्स और ग्लूट मसल्स की फ्लेक्सिबिलिटी को बढ़ाने के लिए ये आसन एक बहुत ही अच्छा आसन है और ये आसन बहुत बिगिनर कैटेगरी में आता है। सभी लोग इसका अभ्यास बड़ी ही आसानी से कर सकते हैं, ज़्यादा कॉन्ट्रा इंडिकेशंस भी नहीं है इस आसन की। तो जहाँ तक है सभी लोग, सभी एज ग्रुप के लोग इस आसन का अभ्यास कर सकते हैं। तो मैं आशा करता हूं कि आप लोग इस वीडियो को देखकर इस आसन का अभ्यास कर पाएंगे और इस आसन से मिलने वाले सारे लाभों को आप ले पाएंगे। करते रहिए अभ्यास आप इस आसन का। हम जल्दी ही मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में एक नए आसन के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।